Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 8 मार्च 2022। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। आगे बढ़ने से पहले ये जानकारी है प्रारंभ 1 2023 की बैच के बारे में, जहां पर आपसे कहा गया था कि आप महज थ्री फिफ्टी सेवन रुपीज़ में इस कोर्स को 7 दिनों के लिए एक्सेस कर सकते हैं। That, uh, to know, just to know कि ये आपके काम का है भी या नहीं। तो इस चीज़ को एक्सेस करने की ये लास्ट डेट है। तो मान लीजिए आज अगर आप इसे एक्सेस करते हैं तो ये आज ही एक्सपायर हो जाएगा, लेकिन आप कॉल करके ये बोल सकते हैं कि मैंने लास्ट दिन इसे अवेल किया है, तो वो आपको 3 दिन के लिए इसे अवेलेबल बना देंगे। तो आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं ये देखने के लिए कि ये कितना फायदेमंद है। कोर्स को अवेल करने के लिए आपको जाना होगा video dot onlyias dot in पे। जानकारी के लिए कॉल कर सकते हैं seven double zero seven nine three one nine one two पे, या फिर मेल कर सकते हैं info at the rate onlyias dot com पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा पहला आर्टिकल हंसा एनजी के बारे में है। एनजी का यहाँ पे मतलब है न्यू जनरेशन। हाल ही में हंसा एनजी, जो कि अपने प्रकार का पहला है, इंडिजीनियसली डेवलप्ड है, हमने खुद ही बनाया है, ये एयरक्राफ्ट ट्रेनर है जिसने भी सी लेवल ट्रायल्स को कंप्लीट कर लिया है। क्या करेगा ये? ये ट्रेन करेगा पायलट्स को। C S I R, C S I R National Aerospace Laboratories Bangalore के द्वारा इसे डेवलप किया गया है। अंडर में रहा ये Council of Scientific and Industrial Research के। हंसा एनजी या फिर हंसा न्यू जनरेशन, ये मोस्ट एडवांस फ्लाइंग ट्रेनर है right now. Hansa NG updated version है हंसा का, जिसकी पहली फ्लाइट 1993 में देखी गई थी और सर्टिफाई किया गया था इसे सन 2000 में। हंसा एनजी को 2018 में अप्रूव किया गया और डेमोन्स्ट्रेट किया गया इसे कि हाँ ये बढ़िया टेक्नोलॉजी का है और बढ़िया ट्रेनिंग दे सकता है। एरो India 2019 में इसे डेमोन्स्ट्रेट किया गया था। इंडियन फ्लाइंग क्लब की नीड को पूरा करता है, जहां पे इसका इस्तेमाल कमर्शियल पायलट लाइसेंसिंग के लिए किया जा सकता है। पायलट्स को ट्रेन करेंगे इसके थ्रू, फिर पता चल जाएगा कि वो कैपेबल है फ्लाइंग के लिए और उसके बाद उन्हें सर्टिफाई भी किया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 के बारे में है। स्वीडन बेस्ड जो इंस्टीट्यूट है उन्होंने कहा कि India अब एक इलेक्टोरल डेमोक्रेसी नहीं रह गया और India को इन्होंने इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी की कैटेगरी में डाल दिया है। Democracy, demos plus kratia, rule of people, लोगों का शासन। इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी का क्या मतलब है? ऑटोक्रेसी का मतलब ये होता है जहां पर एक व्यक्ति की जो अथॉरिटी होती है बहुत ज्यादा पावरफुल होती है और वो अपने हिसाब से रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाते हैं। इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी में क्या होता है कि किसी व्यक्ति को इलेक्ट किया गया है लेकिन वो सारी पावर्स को अपने अंदर सेंट्रलाइज कर लेता है और अपने हिसाब से मनमानी तरीके से डिसीजन लेता है। तो इस प्रकार की जो गवर्नमेंट सिस्टम है उसे इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी कहा जाता है। तो इन्होंने अभी India को इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी की कैटेगरी में डाल दिया है। इसे रिलीज किया गया है। इस रिपोर्ट की हम बात कर रहे हैं, नाम दिया गया है democracy report 2022, varieties of democracy. V-Dem institute है, स्वीडन यूनिवर्सिटी जो है वहीं पर ये लोकेटेड है, उसी ने इसे जारी किया है। पर्पज ये होता है कि ये डेमोक्रेसी के कई सारे एट्रीब्यूट्स को, फॉर्म्स को स्टडी करते हैं, उसके बेसिस पे रिपोर्ट तैयार करते हैं।
ये नए नए तरीके निकालते हैं कि जो डेमोक्रेसी है वो कैसे बदल रही है, उसका नेचर, कॉज या कंसिक्वेंसेस क्या है। यहाँ पर इवैल्यूएट करने की कोशिश की जा रही है कि कितने देश डेमोक्रेसी की ओर आगे बढ़ रहे हैं और कितने लोग डेमोक्रेसी को छोड़ रहे हैं। जो एलडीआई यानी कि लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स है, ये डेमोक्रेसी के दोनों ही एस्पेक्ट को कवर करता है। 71 इंडिकेटर्स होते हैं जो लिबरल कंपोनेंट इंडेक्स और इलेक्टोरल डेमोक्रेसी इंडेक्स दोनों में डिवाइडेड होते हैं। तो जो लिबरल एस्पेक्ट है डेमोक्रेसी का, उसमें basically separation of power, independent judiciary और मल्टी पार्टी सिस्टम का होना बहुत ज़रूरी होता है। तब आप कह पाते हैं कि डेमोक्रेसी जो है वो एक लिबरल फॉर्म में है। इलेक्टोरल एस्पेक्ट में हम देखते हैं कि जो इलेक्टोरल प्रोसेस है वो कितना फ्री एंड फेयर है। तो यहाँ पर इन दोनों बेसिस को आधार बनाकर जो एलडीआई है, लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स है, उसे तैयार किया जाता है और इसी को आधार बनाकर ये डेमोक्रेसी रिपोर्ट तैयार की जाती है। कैटेगराइजेशन में देखिए जो एलडीआई का स्कोर होता है इसे बेसिकली चार रिजीम में क्लासीफाई कर देते हैं: liberal democracy, electoral democracy, electoral autocracy और क्लोज्ड ऑटोक्रेसी। India को इन्होंने रखा है इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी, यानी कि इस लेवल पे। इस रिपोर्ट में ये हाईलाइट किया गया कि जितने देश डेमोक्रेसी की ओर जा रहे हैं उसके दोगुने से ज्यादा ऑटोक्रेसी की ओर जा रहे हैं। जो ऑटोक्रेटाइजेशन है वो बहुत ही तेजी से फैल रहा है। 33 कंट्रीज ऑटोक्रेटिक होती चली जा रही हैं इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। India की परफॉर्मेंस ये रही कि India को इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी के रूप में कैटेगराइज किया गया। 179 कंट्रीज में 93rd जगह दिया गया, 93rd place दिया गया एलडीआई में India को। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फ्यूजोबैक्टीरियम के बारे में है। कई सारे ग्रुप्स का ये मानना है कि जो फ्यूजोबैक्टीरियम है ये ओरल ट्यूमर्स का कॉज है। अभी तक ऐसी मान्यता चली आ रही थी कि जो ये जो ओरल ट्यूमर्स होते हैं वो एचपीवी के जरिए होते हैं, एचपीवी इन्फेक्शन से होते हैं, यानी कि ह्यूमन पेपिलोमा वायरस इन्फेक्शन की वजह से ओरल ट्यूमर्स, मुंह में होने वाले ट्यूमर्स होते हैं। बट अभी ज़्यादातर जो रिसर्चर्स का ग्रुप है वो इस बात पर सहमत हो गए हैं कि नहीं, एचपीवी इन्फेक्शन इसका कॉज नहीं है, बल्कि फ्यूजोबैक्टीरियम इसका कॉज है। फ्यूजोबैक्टीरियम जो है वो एनारोबिक बैक्टीरिया की एक स्पीसीज है। इनका शेप एलोंगेटेड होता है, लंबा होता है। ये नॉन स्पोर फॉर्मिंग बैक्टीरिया है, ये स्पोर क्रिएट नहीं करते। बेसिकली ये एनिमल्स के या फिर इंसेक्ट के इंटेस्टाइन में रहना पसंद करते हैं। ये एनारोबिक बैक्टीरिया है जो कि ओरल कैविटी में यानी कि हमारे मुंह के हिस्से में पाया जाता है और ये ओरल और एक्स्ट्रा ओरल इन्फेक्शंस कॉज करता है। और वही बात है कि ये ओरल ट्यूमर्स भी कॉज करता है। यहाँ पर देखिए मल्टीपल स्पीसीज हैं फ्यूजोबैक्टीरियम की, उनमें से एक है एफ नेक्रोफोरम जो कि ह्यूमन डिसीज कॉज करती है, मतलब इंसानियों में बीमारियां फैलाती है। हमारा next article northern river terrapin के बारे में है। टेरापिन कछुए की एक प्रजाति है। एक्सपर्ट और फॉरेस्ट ऑफिशियल्स ने जीपीएस ट्रांसमीटर्स को इंस्टॉल किया नदर्न रिवर टेरापिन में, वो जो सुंदरबन में पाए जाते हैं। महज छह हफ्तों में ही इन्होंने 100 से ज्यादा किलोमीटर की दूरी तय कर ली और अभी कई सारे कछुओं को बांग्लादेश में स्पॉट किया गया। तो नदर्न रिवर टेरापिन की बात करें बतागुर बस्का, बतगुर बस्का कह सकते हैं। ये रिवरीन टर्टल है, नदियों में पाया जाता है साउथ ईस्ट एशिया में। एशिया का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर और ब्रैकिश वाटर टर्टल है ये। बांग्लादेश और India में पाया जाता है। सुंदरबन वाला जो एरिया है स्पेसिफिकली वहां पे, कंबोडिया, इंडोनेशिया, मलेशिया में भी इनकी पॉपुलेशन आपको मिल जाएगी। ये म्यांमार, सिंगापुर, थाईलैंड और वियतनाम में एक्सटिंक्ट कर चुके हैं। इनकी संख्या अब वहां पर हमें देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा देखिए आगे की जानकारी में, ये ज़्यादातर टाइम पानी में रहना ही पसंद करते हैं, ज़मीन पर बस अंडे देने आते हैं। सीजनल माइग्रेशन भी इनमें देखा जाता है। ये सैंड बैंक्स पर रहना भी पसंद करते हैं कई बार। डाइट वर्म, डाइट में ये ऑमनीवर्स होते हैं, कुछ भी खा लेते हैं जो भी मिल गया। वाटर साइड में पानी के आसपास जो प्लांट मिल जाए या छोटे छोटे क्लैम्स, एनिमल्स को भी खा जाते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में आपको मिल जाएंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टाइगर डेंसिटी के बारे में है। यहां पर देखिए wild life institute of India ने अभी हाल ही में एक स्टडी करी, उसमें उन्होंने एक चीज को एनालाइज किया, that was human animal conflict को इन्होंने एनालाइज किया है। इन्होंने ये कहा कि जो सुंदरबन वाला एरिया है वहां पर टाइगर्स अपनी डेंसिटी को मीट कर चुके हैं, मतलब अब वहां पे टाइगर्स को रहने की जगह बची नहीं है, उनकी जो कैरिंग कैपेसिटी है वो खत्म हो चुकी है। And that is the reason कि टाइगर्स अक्सर जंगलों से बाहर आ जाते हैं रिहायशी इलाकों में, और वहां पर ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट या ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट की संभावना बनती है। मतलब 7 से ज़्यादा टाइगर्स को बाहर देखा गया, स्पॉट किया गया जंगल के बाहर। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने उन्हें पकड़ा भी। डब्ल्यू आई आई ने ये रिकमेंड किया कि आप इन्हें वापस से उसी जंगल में मत छोड़िए जहां से ये आए हैं। वहां से निकल के इसलिए आ रहे हैं because वहां पे उनके लिए जगह नहीं बची है। तो आप उन्हें ऐसी जगह पे लेकर जाके छोड़िए जहां पर उनके लिए एक तो फेवरेबल कंडीशन हो, दूसरी टाइगर्स की डेंसिटी वहां पे कम हो ताकि वो रह सकें। फूड और स्पेस बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन होता है, इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है इस बात को डिसाइड करने के लिए कि जंगल में कितने टाइगर्स रह सकते हैं। देखिए ऐसा नहीं कि टाइगर्स झुंड बना के रहें, उनका अपना एक एरिया होता है, उनका वो एरिया इस बात पर डिसाइड करता है कि उन्हें शिकार कहाँ तक मिल जाता है। जैसे उन्हें खाना चाहिए, अगर उन्हें 10 किलोमीटर की रेंज में शिकार मिल जाता है तो वो केवल उसी एरिया में रहेंगे, लेकिन अगर वहाँ पे शिकार खत्म हो गया तो फिर वो 12 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में जाना शुरू कर देंगे, क्योंकि उसके आगे उन्हें शिकार मिलेगा। जैसे जैसे शिकार खत्म होता जाएगा वो आगे के एरिया में बढ़ते जाएंगे। तो अगर वहाँ पे प्रे बेस अच्छा है तो वो कम एरिया में रह लेंगे, लेकिन अगर प्रे बेस कम है, शिकार कम है, तो वो ज़्यादा एरिया कवर करेंगे। तो इस तरीके से देखा जाए तो फूड और स्पेस टाइगर के लिए बहुत ज़रूरी होता है। और स्पेस क्या, फूड ही डिटरमाइन करता है कि वो कितना स्पेस लेंगे, मैंने आपको बता दिया। तराई और शिवालिक हिल फॉरेस्ट का जो रीजन है जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में, वहां पर आप देख सकते हो कि 100 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में 10 से 16 टाइगर्स आपको मिल जाएंगे। उतने एरिया में उनको प्रे मिलता है। उससे ज़्यादा अगर वहां पे रहेंगे तो फिर उन्हें शिकार की कमी होने लगेगी। जबकि आप बाकी जगहों पे जाओ, नॉर्थ सेंट्रल या वेस्टर्न घाट में जाओ, तो वहां पे 100 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में महज 7 से 11 टाइगर्स ही आपको मिलेंगे, जैसे कि बंदीपुर। और जो ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट है, जंगल कम है कान्हा सेंट्रल एशिया में, तो वहां पर आपको शिकार कम मिलेगा, तो वहां पे 100 स्क्वायर किलोमीटर में केवल 6 से 10 टाइगर ही आपको मिलेंगे। यहाँ पर प्री अवेलेबिलिटी यानी कि शिकार की उपलब्धता और टाइगर डेंसिटी, आपको फेयरली उनका रिलेशन समझ में आ रहा होगा। एक लीनियर रिलेशन आपको मिल जाएगा प्रॉपरली। अगर आप देखें तो सुंदरबन की कैरिंग कैपेसिटी घट रही है, 100 स्क्वायर किलोमीटर में महज 4 टाइगर्स आपको वहां पे मिलेंगे। India और बांग्लादेश की एक ज्वाइंट स्टडी में पाया गया 2015 में कि यहां पर देखिए लगभग 3000 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया था सुंदरबन का, India और बांग्लादेश के बॉर्डर पे उसे इवेलुएट किया गया और वहां पे ये पाया गया कि 100 स्क्वायर किलोमीटर में महज 3 टाइगर्स की डेंसिटी है, केवल 3 ही टाइगर्स वहां पे ऑलमोस्ट रह रहे हैं। स्पेसिफिकली जाए तो 2.85, अब 2.85 टाइगर्स तो होते नहीं है, कैलकुलेशंस में जरूर आ जाते हैं। WII की जो स्टडी है वो इंडिकेट करती है कि सुंदरबन में 3 से 5 टाइगर्स की डेंसिटी है 100 स्क्वायर किलोमीटर में। यहां पर यह भी बताया गया है कि जो टाइगर्स हैं, वही बात है कि 2313 स्क्वायर किलोमीटर में 88 टाइगर्स पाए गए थे, तो वही रेशियो निकल के आ जाएगा। तो सैचुरेशन पॉइंट आ गया है सुंदरबन का, वहां पे अब टाइगर्स अकोमोडेट हो नहीं पाएंगे। इसका रिजल्ट निकलेगा कि ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की संभावना बढ़ेगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल CISF यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स के बारे में है। जो यूनियन होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उन्होंने कहा कि हमें एक हाइब्रिड सिक्योरिटी मॉडल पर जाना चाहिए। होता क्या है कि जो CISF है, इनके ऊपर जिम्मेदारी होती है कि जो कंपनीज हैं या फिर एस्टैब्लिशमेंट हैं, ये उनको प्रोटेक्ट करें, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स को या इंडस्ट्रियल यूनिट्स को ये प्रोटेक्ट करते हैं। उन्होंने ये कहा कि हम ऐसा क्यों नहीं करते कि हम CISF को ये जिम्मेदारी दे दें कि वो प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसीज को ट्रेन कर दें और इन प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसीज को जिम्मेदारी दे दी जाए कि वो India के इंडस्ट्रियल और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को प्रोटेक्ट करें। CISF की बात करें तो एक सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है, पार्लियामेंट के एक्ट के माध्यम से 1969 में इसे बनाया गया था और इसे आर्म फोर्सेस का दर्जा दे दिया गया 1983 में पार्लियामेंट के एक कानून के माध्यम से ही। Union ministry of home affairs के तहत आते हैं, इस बात को याद रखना है आपको। हेडक्वार्टर्ड है न्यू दिल्ली में। ये सिक्योरिटी देते हैं 300 इंडस्ट्रियल यूनिट्स को, गवर्नमेंट इंफ्रा प्रोजेक्ट्स को। इसके अलावा ये सेंसिटिव गवर्नमेंट बिल्डिंग्स को भी प्रोटेक्शन देते हैं, इंक्लूडिंग दिल्ली मेट्रो और एयरपोर्ट सिक्योरिटी के लिए भी यही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये कई बार प्राइवेट इंडस्ट्रीज को भी सिक्योरिटी देते हैं कंसल्टेंसी के फॉर्म में। तो जो CISF है वो फायर प्रोटेक्शन में भी कंट्रीब्यूट करते हैं। फर्दर डिजास्टर मैनेजमेंट में भी इनका की रोल होता है। इनके पास एक फायर विंग होती है जो डिजास्टर के केस में भी मदद किया करती है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बोल्ट्जमैन मेडल के बारे में है। दीपक धर जो कि फिजिसिस्ट हैं Indian Institute of Science Education के, साइंस एजुकेशन एंड रिसर्च के, जो कि पुणे में लोकेटेड है, इन्हें अभी हाल ही में बोल्ट्जमैन मेडल मिला है। काफी इंपॉर्टेंट मेडल है, ध्यान से सुनिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। जो बोल्ट्जमैन मेडल है इसे कमीशन ऑन स्टैटिस्टिकल फिजिक्स के द्वारा दिया जाता है। International Union of Pure and Applied Physics का जो हिस्सा है, इसी का पार्ट है ये कमीशन ऑन स्टैटिस्टिकल फिजिक्स, वही अवार्ड देते हैं। इसे 1975 में इंस्टीट्यूट किया गया था। जो नोबल ल्यूरेट केजी विल्सन थे वो पहले रिसिपिएंट बने। हालांकि बाद में ये क्राइटेरिया दे दिया गया था कि जो भी नोबेल ल्यूरेट हैं उन्हें बोल्ट्जमैन मेडल नहीं दिया जाएगा। ये तीन साल में एक बार दिया जाता है, एक या दो लोगों को दे दिया जाता है, एक साथ भी दिया जा सकता है जैसे नोबेल प्राइज दिया जाता है। लेकिन जो नोबेल ल्यूरेट हैं अब उन्हें बोल्ट्जमैन मेडल नहीं दिया जाता। तो देखिए बोल्ट्जमैन मेडल पाने वाले दीपक धर पहले इंडियन है, इसके पहले आज तक किसी को बोल्ट्जमैन मेडल नहीं मिला है, तो ये पहले इंडियन है जिन्हें ये मेडल दिया गया है। इनके साथ साथ American scientist John H Hopfield को भी ये मेडल दिया गया है, जो एसोसिएटिव न्यूरल नेटवर्क में काफी अच्छे इन्वेंशंस कर चुके हैं। गिल्डेड बोल्ट्जमैन मेडल मिलता है इसमें और एक इंस्क्रिप्शन भी मिलता है लुडविग बोल्ट्जमैन का, जिनके नाम पर इस मेडल का नाम रखा गया है। सात से ग्यारह अगस्त 2023 में टोक्यो में होने वाले एक कॉन्फ्रेंस में दोनों ही वैज्ञानिकों को ये मेडल्स दिए जाएंगे। तो अनाउंस हो चुका है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तैयार रहिएगा। हमारा next article monetary policy committee के बारे में है। एमपीसी जो आरबीआई की है, वो उसमें जो एक मेंबर है जयंत वर्मा जी, वो आरबीआई की अकोमोडेटिव पॉलिसी स्टांस से सहमत नहीं है, वो उसका विरोध कर रहे हैं। That was the reason कि ये पूरा मामला न्यूज में आया। जो आरबीआई की अकोमोडेटिव पॉलिसी होती है उसमें ये मार्केट में मनी सप्लाई को बढ़ा देते हैं, जिससे कि डिमांड बढ़ सके और इंडस्ट्रियल यूनिट्स और ज़्यादा प्रोडक्शन कर सकें। लेकिन उनके हिसाब से ये जो अकोमोडेटिव पॉलिसी है वो सही नहीं है आरबीआई की। बात करते हैं एमपीसी के बारे में। इसे 1934 का जो आरबीआई एक्ट है उसके सेक्शन 45 ZB का इस्तेमाल करके बनाया गया है। एमपीसी के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये एमएसएफ यानी कि marginal standing facility, repo rate, reverse repo rate, liquidity adjustment facility यानी कि एलएफ, ये सब के जो भी रेट्स हैं उसे डिसाइड करें। एमपीसी में होते हैं टोटल छह मेंबर्स, तीन आते हैं सरकार की ओर से और तीन आरबीआई से, जिसमें आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन होते हैं और डिप्यूटी गवर्नर जो होते हैं, जो मॉनेटरी पॉलिसी की जिम्मेदारी लेते हैं, वो भी मेंबर होते हैं। सिलेक्शन के लिए होती है एक सर्च कम सिलेक्शन कमेटी, जिसमें कैबिनेट सेक्रेटरी उसे लीड करते हैं, आरबीआई के गवर्नर और इकोनॉमिक अफेयर्स के सेक्रेटरी और तीन एक्सपर्ट्स होते हैं जो कि इकोनॉमिक्स, बैंकिंग, फाइनेंस या मॉनेटरी पॉलिसी से हो सकते हैं। तो यहाँ पर भी देखिए कि जो कमेटी होती है डिसाइड करती है कि बेसिकली कौन-कौन लोग होंगे जो एमपीसी में जाएंगे। एमपीसी के मेंबर्स का टर्म होता है चार साल का और रीअपॉइंटमेंट नहीं हो सकता, एक बार जो बन गया वो दोबारा नहीं बन पाएगा। यहां पर जो वोटिंग होती है वो मेजोरिटी से होती है, चार वोट पड़ेंगे तो बात बनेगी। वैसे आरबीआई के गवर्नर के पास वो देखिए पूरी कमेटी जो है उसको वो चेयर करते हैं, उनके पास वीटो पावर नहीं होता, लेकिन टाई की कंडीशन में वो कास्टिंग वोट डाल सकते हैं। 2017 में प्रश्न पूछा गया था एमपीसी के बारे में। पहला स्टेटमेंट था कि आरबीआई के बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट ये डिसाइड करते हैं। दूसरा ये था कि बारह मेंबर बॉडी है, आरबीआई के गवर्नर इसे हर साल, इसे इसमें आरबीआई के गवर्नर होते हैं, इसे हर साल रिकंस्टिट्यूट किया जाता है। दूसरा यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर की चेयरमैनशिप में ये होता है। तो ये पहला वाला तो सही है, दूसरा और तीसरा गलत है जो हमने अभी डिस्कस भी किया है, तो ए इसका सही जवाब होगा ना।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर के बारे में है। यूनाइटेड नेशंस कंसीडर कर रहा है यूक्रेन और रशिया के बीच में जो वॉर कर रहा, चल रहा है उसमें कि क्या हम ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर बना सकते हैं क्या, जिससे वहाँ के लोगों को खाना या दवाइयाँ पहुँचाई जा सके या फिर लोगों को निकाला जा सके वहाँ से। इसे कई बार डीमिलिटराइज जोन भी कहा जाता है। ये एक स्पेसिफिक एरिया होता है। सपोज करिए ये सिटी है जिसे एनिमी फोर्सेस ने सीज कर ली है, तो फिर यूएन निगोशिएट करता है कि आप यहाँ से एक रास्ता दे दीजिए जिसके जरिए या तो हम यहाँ पे दवाइयाँ पहुँचा सकें, खाना पहुँचा सकें, या फिर लोग यहाँ से निकल के बाहर आ सकें। दोनों ही साइड्स इस पर एग्री करते हैं। फूड मेडिसिनल एड दिया जा सकता है या फिर इवैक्यूएशन भी किया जा सकता है। अक्सर इसकी आवश्यकता तब पड़ती है जब किसी सिटी को कैप्चर कर लिया जाए और वहाँ पर सप्लाईज, फूड सप्लाई, इलेक्ट्रिसिटी या वाटर को बिल्कुल ब्लॉक कर दिया जाए, तब इस प्रकार की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ जाती है। ह्यूमैनिटेरियन कैटास्ट्रॉफ की कंडीशन में जहाँ वॉर हो रहा हो, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर जो होता है वो यूजुअली यूनाइटेड नेशंस नेगोशिएट करता है। कई बार लोकल ग्रुप्स भी बातचीत करके एक कॉरिडोर बना लेते हैं लोगों को निकालने के लिए। इसके जरिए मिलिट्री और पॉलिटिकल अब्यूज, देखिए कॉरिडोर जो होते हैं इसमें दोनों ही पार्टीज के एग्री होना दोनों का बड़ा ज़रूरी होता है, नहीं तो रिस्क रहता है ना मिलिट्री और पॉलिटिकल अब्यूज का। लोग जा रहे हैं और फिर किसी ने अटैक कर दिया, दिक्कत हो जाएगी। तो जो कॉरिडोर्स हैं कई बार इनका मिसयूज भी हो जाता है, जैसे कि ये सिटी है, ये सीज में है, यहाँ पे हथियार खत्म है, लेकिन ये कॉरिडोर बना और यहीं से हथियार भेज दिए गए, स्ट्रगल फिर से शुरू हो गया। एंड that is the reason कि वॉरिंग पार्टीज इस पर एग्री नहीं करते। कई बार यूएन के ऑब्जर्वर, एनजीओज और जर्नलिस्ट भी पहुंच जाते हैं जो वॉर क्राइम्स वगैरह को रिपोर्ट कर पाते हैं। तो ये भी एक प्रॉब्लम बनी रहती है कि लोग जो वॉरिंग पार्टीज होती हैं वो ये कॉरिडोर्स बनाने नहीं देते, हालांकि ये काफ़ी ज़रूरी होते हैं। रिविजन करते हैं, हंसा एनजी अपने प्रकार का पहला इंडिजीनियसली डेवलप्ड एयरक्राफ्ट ट्रेनर है, ये तो सही है। फ्यूसोबैक्टीरियम ये ओरल कैंसर्स को कॉज करता है और सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है, गलत है। ओरल ट्यूमर्स को कॉज करता है और सेक्सुअली ट्रांसमिट ये नहीं होता है, तो गलत है ये। ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर ये केवल यूनाइटेड नेशंस ही बनाता है, ये गलत है, लोकल ग्रुप्स भी इसे बना सकते हैं। Northern river terrapin critically endangered है, ये सही है। C I S F ministry of defence के तहत काम करता है, गलत है। देख के लगेगा कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस होगा, लेकिन है नहीं, है होम अफेयर्स। ठीक है, तो हमारा आज का सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। पीडीएफ मिल जाएगी ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे, वहां जाइएगा, पीडीएफ को डाउनलोड करके रिविजन जरूर करिएगा। That's all for now, thank you very much.